Hello friends, welcome back to my channel Gardendreams. Friends, today I'll show you how I fertilize my plants, यानी कि मैं अपने प्लांट्स को किस तरह से फर्टिलाइज करती हूँ। Let's start. Basically for fertilization I am using here rice water fertilizer, यानी कि उबले हुए chawal ka Pani जिसमें starch होता है। ये जो starch होता है ये हमारा कार्बोहाइड्रेट इंक्लूड करता है, तो ये हमारे प्लांट्स के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। एज वी ऑल नो कि राइस जो है वो ग्रेट सोर्स है मिनरल्स का, विटामिन्स का एंड एंटीऑक्सीडेंट्स का। जो भी न्यूट्रिशंस होते हैं इस लिक्विड fertilizer में वो हमारे प्लांट्स के लिए एक हेल्दी फूड का काम करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं how we have to use it. जो भी हमारे चावल हैं जिन्हें हम उबाल लेते हैं, पहले तो हमें क्या करना है, we have to take out the starch. जो starch है वो हम किसी चीज़ में भगोने में, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से रख लेना है और उसे फिर प्रॉपरली मिक्स करना है। ऐसा ना हो आपने रख दिया और फिर वो अच्छे से मिक्स ना हुआ और फिर क्वांटिटी जो है वो इक्वल रेशियो में नहीं जाती। जब आप उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, then what you have to do, you have to add some water in your bucket और जो भी आपका कंटेनर होगा आप उसमें वाटर ऐड करेंगे। और क्या वाटर का रेशियो रखना है वो देखते हैं। वन थर्ड रेशियो रखना है एंड वन थर्ड रेशियो जो है उसमें आप रखने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब आप इसे बॉयल वाटर को इसमें ऐड कर रहे हैं तो ऐड करने के बाद आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि जो है जो starch है वो इक्वल रेशियो में कंप्लीट वाटर में डिज़ोल्व हो जाए। So friends, above fertilizer is ready to use. Now before using it we have to keep certain thing in our mind कि हमें जब इसे यूज़ करना है तो उससे पहले हमें कौन सी बातें ऐसी हैं जो ज़रूरी हैं जिन्हें हमें ध्यान में रखना होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, नंबर वन पे आता है कि जब भी हमें इसे यूज़ करना है तो what we have to do is we have to take care of our plants. इस प्लांट में आप देख सकते हैं कि मैंने अच्छे से डिगिंग की हुई है, लेकिन जिस प्लांट में हमने डिगिंग नहीं की हुई है we have to do that. हमें उसमें अच्छे से गुड़ाई कर लेनी है, डिगिंग कर लेनी है ताकि जो हमारा न्यूट्रिशन है वो एंटायर रूट सिस्टम तक पहुंच पाए और हर रूट को अपना प्रॉपर न्यूट्रिशन मिले। और उसके बाद ही, गुड़ाई करने के बाद ही हमें उसमें ये जो हमारा fertilizer है वो ऐड करना है। Keep one more thing in our mind, हमें पानी जब तक ऐड करना है जब तक होल से पानी निकलना है, यानी कि पूरे एंटायर रूट सिस्टम को उनका बराबर का शेयर मिलना चाहिए। अब देखते हैं कि हमारा rice water है उसमें ऐसा कौन सा सोर्स है जो हमारे प्लांट्स के लिए बेनिफिशियल है।
तो सबसे इंपॉर्टेंट आता है एनपीके, ठीक है, nitrogen, phosphorus and potassium. Yes, हमारा rice water जो है वो रिच सोर्स ऑफ एनपीके है। इसके अलावा इसमें न्यूट्रिशन पूरी मात्रा में होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है जो हमारे प्लांट के लिए एज अ फूड काम करता है। नेक्स्ट, इसके benefits क्या होंगे? इसके benefits ये हैं फ्रेंड्स कि ये हमारा पेस्ट कंट्रोल में भी काम आता है। अगर हम इसकी मिस्टिंग करें, स्प्रे करें तो हमारे प्लांट में पेस्ट अटैक होने से ये बचाता है। साथ के साथ नॉरिशिंग organic fertilizer का भी काम करता है, यानी कि प्लांट के नॉरिशमेंट में भी ये काम करता है, प्लांट की लीव्स को हेल्दी बनाने में भी ये काम करता है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज़ अक्सर पूछी जाती है कि हमें किस फ्रिक्वेंसी में इसे यूज़ करना है। तो फ्रेंड, इसे हम इस fertilizer को एवरी 15 टू 20 डेज़ में यूज़ कर सकते हैं। 15 टू 20 डेज़ की फ्रिक्वेंसी इसके लिए सही रहती है। We have to avoid using chemical fertilizer and use more organic fertilizer. You can check out my channel for more videos on organic fertilizer. Don't forget to subscribe and like the video. Happy gardening!